नमस्ते। आज का हमारा पाठ चारली चपलिन यानी हम सब अध्याय 15वें के हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कर रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है, चार्ली की जो फिल्में हमें अलग अलग प्रकार की भावनाओं का एहसास कराती हैं उनमें से दो के नाम लिखने हैं। तो चार ऑप्शन हमें मिल रहे हैं। सही जवाब जो है हमारा मेट्रोपोलिस और the Rowan seal है। ये दोनों फर्स्ट जो ऑप्शन है याद कर लीजिए, और तीनों ऑप्शन जो है वो रॉन्ग है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन ए सही जवाब है। सेकंड हमारा प्रश्न है कि किन दो महान भारतीयों ने चार्ली का सानिध्य चाहा था? तो इसमें हमारा सही जवाब है जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी जी ने उनका सानिध्य चाहा था। प्रश्न आता है, चार्ली की फिल्में किस पर आधारित हैं? तो चार ऑप्शन मिलेंगे, भावनाओं पर, यथार्थ पर, विचारों पर या कल्पना पर। तो सही जवाब है भावनाओं पर आधारित है उनकी फिल्में। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, देवानंद ने चार्ली का अनुकरण करते हुए किन फिल्मों में अभिनय किया? तो उनकी फिल्में हैं 9 2 11 और 3 देवियाँ। इसमें उन्होंने देवानंद ने चार्ली का अनुकरण किया था, उनकी कुछ नकल करने की कोशिश की थी, उन्हें फॉलो किया था। मेकिंग ए लिविंग फिल्म को बने हुए कितने साल हो चुके हैं? तो इसमें हमारे सामने ऑप्शन है 80 साल, 60 साल, 75 साल या 50 साल। तो सही जवाब है 75 साल हो चुके हैं। मेकिंग ए लिविंग फिल्म को बने हुए 75 इयर्स हो चुके हैं। आपको जिन सवालों के जवाब सही आते हैं वो कमेंट सेक्शन में बताते जाना, और जिनके सभी क्वेश्चन सही आए हैं वो भी मुझे ज़रूर बताना। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि चार्ली की माँ किस प्रकार की अभिनेत्री थी? इसमें हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं। पहला है लोकप्रिय, दूसरा है सामान्य, तीसरा है सर्वश्रेष्ठ, चौथा है घटिया। तो इसका सही जवाब है उनकी माताजी सामान्य प्रकार की अभिनेत्री थी। नेक्स्ट प्रश्न है, चार्ली को किससे संघर्ष करना पड़ा? पहला ऑप्शन है राजाओं से, दूसरा ऑप्शन है नेताओं से, तीसरा ऑप्शन है फिल्म निर्माताओं से, चौथा ऑप्शन है जटिल परिस्थितियों से। तो इसका सही जवाब है जटिल परिस्थितियों से उन्हें मुकाबला करना पड़ा था, संघर्ष करना पड़ा था। प्रश्न आता है कि चार्ली किस भारतीय साहित्यकार के अधिक नज़दीक हैं? इसका ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, दूसरा ऑप्शन है यशपाल, तीसरा ऑप्शन है अमृतलाल नागर, चौथा ऑप्शन है प्रेमचंद। तो इसका सही जवाब है प्रेमचंद जी के सबसे अधिक नज़दीक हैं। प्रश्न आता है कि चार्ली का पिता कौन था? यहाँ पर चार ऑप्शन मिल रहे हैं, जापानी, यहूदी, पाकिस्तानी या भारतीय। तो उनके पिता यहूदी थे। यहूदी यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन बी।
प्रश्न आता है कि चार्ली ने अपनी फिल्मों में किन दो रसों का मिश्रण किया है। इसमें हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं, करुण रस और हास्य रस, दूसरा ऑप्शन है श्रृंगार रस और वीर रस, तीसरा ऑप्शन है हास्य रस और विभत्स रस, चौथा ऑप्शन है वीर रस और रौद्र रस। इनमें से हमें एक बताना है, तो हमारा सही जवाब यहाँ पर है करुण रस और हास्य रस का उन्होंने सम्मिश्रण किया था।